दोस्तों, हम आपको हमारे पिछले चार वीडियो से लगातार बताते आ रहे हैं कि डॉलर इंडेक्स अभी एक महत्वपूर्ण सपोर्ट के पास पहुंच गया है, तो आपको अभी सावधानी से काम करना चाहिए। आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स पिछले चार दिनों से उसके 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के पास सपोर्ट ले रहा है और फिर से एक बार वो ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है। दोस्तों, हम ऐसा इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स के चार घंटे के चार्ट के ऊपर पॉजिटिव डाइवर्जेंस बना है और पूरे पूरे चांसेस है कि ये पॉजिटिव डाइवर्जेंस के बाद डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बहुत ही अच्छा उछाल ऊपरी तरफ आ सकता है और उस वजह से गोल्ड एंड सिल्वर के अंदर गिरावट और बढ़ सकती है। पिछले चार दिनों से हम आपको लगातार बता रहे थे कि सिल्वर के अंदर भी अभी सावधानी की ज़रूरत है। आप देख सकते हो पिछले दो दिनों में सिल्वर के अंदर एक अच्छी गिरावट आई है और आज भी ये गिरावट कंटिन्यू हो रही है। इंडिया के अंदर हमने आपको क्लियरली बताया था कि सिल्वर के लिए बासठ हज़ार तीन सौ सत्तर ये महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस है। एक दिन के लिए सिल्वर इसके ऊपर निकल रहा था। वो समय पे भी वीडियो बनाकर हमने आपको बताया था कि इंडिया के अंदर जो है सिल्वर में ब्रेकआउट आ रहा है, वहाँ पर हम खरीदारी के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे। आप देख सकते हो सिल्वर अभी भी बासठ हज़ार तीन सौ सत्तर के ऊपर कंफर्टेबली क्लोज नहीं दे पा रहा है और आज सिल्वर के अंदर इंडिया में भी गिरावट बढ़ रही है। सिल्वर की तरह ही आप देख सकते हो गोल्ड के अंदर भी आज इंटरनेशनल मार्केट में गिरावट बढ़ रही है। उसी तरह से इंडिया के अंदर अगर हम देखते हैं तो हमें पता चलता है कि इंडियन रुपी की वजह से गोल्ड में एक अच्छी तेज़ी बनी थी, लेकिन आज एक गिरावट आई है। अब आने वाले दिनों में इंडिया के अंदर बावन हज़ार छः सौ बीस ये सपोर्ट का काम कर सकता है। लेकिन दोस्तों, हमें लगता है कि इंटरनेशनल प्राइजेस के ऊपर ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सिल्वर के लिए इंटरनेशनल मार्केट में अब उसका 200 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज सपोर्ट का काम करेगा, जो आता है रेक्टेंगल पैटर्न की ऊपरी ट्रेंड लाइन के पास, और ये सपोर्ट आता है बीस पॉइंट पचासी डॉलर के पास। हमने हमारे पिछले वीडियो से आपको लगातार बताया है कि सिल्वर जब तक 20.40 डॉलर के ऊपर है, हमें लगता है कि ये करेक्शन के बाद सिल्वर के अंदर एक तेज़ी ऊपरी तरफ फिर से एक बार बननी चाहिए। इंटरनेशनल मार्केट में जैसे कि हमने हमारे पिछले वीडियो में आपको क्लियरली बताया है, गोल्ड के लिए 1725 डॉलर का लेवल अब सपोर्ट का काम करेगा। तो सपोर्ट के बाद जब गोल्ड एंड सिल्वर आते हैं तो वो कैसा परफॉर्म करेंगे ये देखना बहुत ही ज़रूरी है। इंडिया के अंदर हमने आपको क्लियरली बताया है कि गोल्ड एंड सिल्वर की कीमतों को इंडियन रुपीस सपोर्ट करेगा, और आपने देखा भी कि इंटरनेशनल मार्केट में जब गोल्ड एंड सिल्वर पिछले दो दिनों से निगेटिव में थे, इंडिया के अंदर गोल्ड एंड सिल्वर पॉजिटिव में थे।
इंडियन रूपी डॉलर के अगेंस्ट पिछले चार दिनों से कमज़ोर हो रहा है और हमें लगता है कि डॉलर इंडेक्स अगर यहाँ से ऊपर जाता है तो इंडियन रूपी में कमज़ोरी थोड़ी और बढ़ सकती है, जो इंडिया के अंदर इंडियन गोल्ड एंड सिल्वर की कीमतों को सपोर्ट करेगी। तो ये बात ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये वीडियो का सारांश ये है कि डॉलर इंडेक्स के चार घंटे के चार्ट के ऊपर पॉजिटिव डाइवर्जेंस बना है, उसी तरह से डॉलर इंडेक्स उसके डेली चार्ट के ऊपर 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के पास भी है। तो यहाँ से डॉलर इंडेक्स के अंदर एक अच्छी तेज़ी ऊपरी तरफ बन सकती है, जिस वजह से गोल्ड एंड सिल्वर की कीमतों के ऊपर इंटरनेशनल मार्केट में थोड़ी गिरावट आ सकती है, लेकिन इंडिया के अंदर Indian rupee gold and silver की कीमतों को सपोर्ट कर सकता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.